नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम बात करने वाले हैं ऋषि सुनक के बारे में। ऋषि सुनक जिन्हें भी हाल ही में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री के तौर पर चुना गया है। जानेंगे आज के इस वीडियो में कौन है ऋषि सुनक, साथ ही साथ इनसे जुड़ी हर वो जानकारी जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, सबको आज की इस वीडियो में। तो चलिए बिना ज़्यादा समय लिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुर्खियों में क्यों है। दरअसल अभी हाल ही में अपने 45 दिन के कार्यकाल के बाद कंजर्वेटिव पार्टी के नेता लिज ट्रस, इन्होंने अभी हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया और इनके इस्तीफे के बाद ही जो कंजर्वेटिव पार्टी के अगले नेता हैं जिनका नाम है ऋषि सुनक, इन्हें ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री के तौर पर चुन लिया गया है। और जो ऋषि सुनक है ये प्रधानमंत्री बनने के साथ ही ये ब्रिटेन के पहले भारतीय मूल के और साथ ही साथ पहले अश्वेत प्रधानमंत्री भी बन गए हैं। और ना केवल इतना बल्कि ऋषि सुनक पहले हिंदू प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं ब्रिटेन के। इसके अलावा ध्यान रखना है कि जो ऋषि सुनक है ये प्रधानमंत्री बनने से पहले बोरिस जॉनसन के कार्यकाल में वित्त मंत्री के तौर पर भी कार्य कर चुके हैं। इसके अलावा ऋषि सुनक ब्रिटेन के पहले ऐसे कैबिनेट मिनिस्टर हैं जिन्होंने अपने पद की शपथ भगवत गीता पर हाथ रखकर ली थी। इसके अलावा जो ब्रिटेन के राजा हैं किंग चार्ल्स सेकेंड, इन्होंने अभी हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के तौर पर ऋषि सुनक की नियुक्ति कर दी है। हालांकि जो ऋषि सुनक हैं ये अपने पद की शपथ 28 अक्टूबर को लेंगे। इसके साथ ही साथ ध्यान रखना है कि जो ऋषि सुनक हैं ये एक्चुअली में यूनाइटेड किंगडम के 200 वर्षों के इतिहास के अंतर्गत सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री भी बन गए हैं। लेकिन अगर इस 200 वर्ष के बैरियर को हटा दिया जाए तो ओवरऑल ब्रिटेन के जो सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं ये हैं विलियम पेंट। विलियम पेंट ये एक्चुअली में केवल 24 वर्ष की उम्र में ही इन्हें ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के तौर पर चुना गया था। अब बात आती है कि ये जो प्रेजेंट टाइम पर सिनेरियो ब्रिटेन में आया है जिसके अंतर्गत एक ही पार्टी यानी कंजर्वेटिव पार्टी के अब लगातार तीसरे नेता को प्रधानमंत्री के तौर पर चुना गया, आखिर ये सिचुएशन आया क्यों? एक्चुअली में हुआ क्या था, इससे पहले की जो सरकार थी लिज ट्रस की सरकार, ठीक है, इनके द्वारा एक्चुअली में एक बजट पेश किया गया था जिसे मिनी बजट का नाम दिया गया था। और इस बजट के अंतर्गत जो 45 अरब है, तकरीबन 45 अरब के टैक्स कटौती की बात इस बजट में की गई थी। अब इस बजट को जैसे यूके के पार्लियामेंट में लाया गया, वैसे ही जो यूके है इसकी वैसे तो पहले से ही यहाँ की इकोनॉमिक स्थिति खराब थी, अब जैसे ही 45 अरब की टैक्स कटौती की बात हुई तो जो वहाँ की सरकार थी उस पर क्या हुआ, इस टैक्स का एक्स्ट्रा बर्डन पड़ने लगा। साथ ही साथ वहाँ के जितने भी इन्वेस्टर्स थे उन्होंने क्या किया, ब्रिटेन की मार्केट से अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया। जिसके बाद हुआ क्या कि जो ब्रिटेन की करेंसी है वह डॉलर के मुकाबले अपने सर्वकालिक न्यूनतम स्तर पर पहुंच गई, जिसकी वजह से जो ब्रिटेन है वहां पर प्रेजेंट टाइम पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि काफी ज्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही है ब्रिटेन में। अब बात आती है कि जब ऋषि सुनक यहाँ के प्रधानमंत्री के तौर पर चुने गए तो क्या ऋषि सुनक क्या क्या मतलब किस किस तरीके से ब्रिटेन को इस इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर ला पाते हैं, ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। इसके साथ ही साथ इसके अलावा बात हो रही है ब्रिटेन की, तो ध्यान रखना है एक सवाल यहाँ से अक्सर कई दफ़ा बन जाता है कि जो ब्रिटेन है और जो यूनाइटेड किंगडम है, इन दोनों में एक्चुअली में डिफरेंसेस क्या है। कई लोगों को पता होता है, कई को नहीं पता होता और कई ऐसे भी होते हैं जिन्हें कंफ्यूजन होता है। तो आइए आओ इसे भी एक बारी आज समझ ही लेते हैं। देखो, जब भी हम लोग बात करते हैं ब्रिटेन की तो ध्यान रखना ब्रिटेन के अंतर्गत केवल स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स आता है। यानी अगर हम इन तीनों को मिला दें तो ये मिलकर बनता है ब्रिटेन। लेकिन वहीं पर अगर हम लोग स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स के साथ ही जो आयरलैंड का नदर्न हिस्सा है यानी कि नदर्न आयरलैंड, इन चारों को अगर मिला दें तो ये मिलकर बनाता है यूनाइटेड किंगडम। होप सो ये कंफ्यूजन भी अब क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा बात करें ऋषि सुनक की, तो जो ऋषि सुनक हैं इनका जन्म 12 मई 1980 को साउथैम्पटन, साउथ कोस्ट, ब्रिटेन में हुआ था। साथ ही साथ इनके माता पिता और मूल रूप से इनके जो दादा दादी हैं वो भारतीय मूल के ही रहे हैं। इसके साथ ही साथ जो ऋषि सुनक हैं इन्होंने अपनी उच्च शिक्षा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से, जबकि अपने MBA की पढ़ाई स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की थी। इसके साथ ही साथ जो ऋषि सुनक हैं ये एक्चुअली में 35 वर्ष की उम्र में पहली बार संसद के तौर पर चुने गए थे और ये जिस इलाके से संसद के तौर पर चुने गए थे इस इलाके का नाम था रिचमंड, जो कि यॉर्कशायर में पड़ता है। इसके साथ ही साथ जो ऋषि सुनक हैं ये एक्चुअली में NR Narayan मूर्ति के दामाद हैं। NR Narayan मूर्ति जो कि इन्फोसिस के फाउंडर रहे हैं। इसके साथ ही साथ ऋषि सुनक की हमने जैसा कि पहले भी बात की, जो ऋषि सुनक हैं ये एक्चुअली में बोरिस जॉनसन की कार्यकाल में वित्त मंत्री के तौर पर भी कार्य कर चुके हैं। इसके अलावा जो बोरिस जॉनसन है इनकी कुछ लिखी हुई बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स, जिनमें एक तो है a portrait of modern Britain, most important है, ध्यान रखना है। इसके साथ ही साथ एक और किताब है, इसका नाम है the free ports opportunity how Brexit could boost trade, manufacturing and the north. तो ये दो मेनली इंपॉर्टेंट किताबें जो कि ऋषि सुनक के द्वारा लिखी गई है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। जाते जाते आपके लिए एक सवाल ये है, बताना है कि किस प्रधानमंत्री के इस्तीफे के बाद जो ऋषि सुनक है ये ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री के तौर पर चुने गए हैं। इसका आंसर आपने हमें बताना है नीचे कमेंट सेक्शन में। तो ऐसे में आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। आपसे फिर अगले वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Good bye, take care.